एक और वीडियो करते हैं इस बार जो चेप्टर चूज के अब है पी ब्लोग गुरूप नंबर 18 काफी जादा कोशन पूछे जा रहे हैं पिछले कुछ एक्जाम से गुरूप नंबर 18 से जो आपको फड़ा फड़ से देख लेने इसके पहले तक गुरूप नंबर 15, गुरूप नंबर 16, गुरूप नंबर 17 मैं ओलरी कम्प्लीट कर चुका हूँ केमिकल बॉंडिंग के उपर भी मैं वीडियो बना चुका हूँ और अगर अभी तक भी नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है इसकी प्ले लिस्ट का आप जाके देख सकते हैं सो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करता है लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी अभी सब्सक्राइब किया है चैनल को विजिट किया है तो आप जान लीजी कि मेरी जी केमिस्ट्री चैनल आपको और आपके जूनियर्स को कैसे मदद कर सकता है यहाँ पर केमिस्ट्री के पॉण व्यू से चैप्टर वाइस बहुत सारे MCQs के वीडियो मिल जाएंगे मोडिवेशल वीडियो भी मिल जाएंगे यूसफुल एक्जाम टिप्स वीडियो भी मिल जाएंगे गाइस अभी तक हम टोटल 365 प्लस वीडियो अप्लोड कर चुके हैं 4.3 मिलियो जाएंगे 70,000 सब्सक्राइबर अभी हमने क्रोज कर लिया है इन वीडियो के लिए आपको क्या करना है दिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक को गिवन है जिसको क्लिक करके देखता है फिर चैनल को विजिट कर लीजिए आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे पहले सवाल की तरफ मूव करते हैं बहुत अच्छा सवाल आपको ध्यान लिखना है करने का तरीका क्या है पहले आपको खुद को सोल करना है अगर आप सही होते हैं तो अपने आपको प्लस 4 मार्क देने है और अगर आप गलत होते हैं तो आपको माइनस 1 मार्क देने है गाईज और evaluate करने के बाद अपने marks comment section में लिखना मत भूलिये ताकि हम आप लोगों को कुछ न कुछ valuable suggestion दे सकें सो चलिए guys पहला सवाल देखिए the mixture which is used by sea divers for respiration आपको बताना है sea divers के लिए respiration process के लिए कौन सी gases का mixture इस्तमाल होता है बहुत simple question है आपको आना ही चाहिए so finally मेरी तरफ से इसका answer बनेगा helium and oxygen guys दो-दो question के answer मैं एक साथ देते जाओंगा so finally यहाँ पर answer बनेगा B so चलिए guys second question की तरफ move करते है second question बहुत interesting question है देखिए यहाँ पर list 1 और list 2 आपको given है list 1 में आपको compounds दिये हो है list 2 में आपको उनकी structures दे रखी आपको matching कर रही है और ऐसे सवाल बहुत पूछे जाते है देखिए यहाँ पर आपको क्या करना होता है यहाँ पर आपको hybridization का थोड़ा मदद लेना पड़ेगा तो hybridization निकालते कैसे हैं जरा ध्यान से उसको check कर लिए जिए hybridization निकालते है total number of sigma bond plus total number of lone pair यहाँ फिर हम लोग कह सकते है total number of atom attached plus total number of lone pair इन दोनों के total से ही आपको structure का मालूम पड़ेगा so finally जरा check करो zenon के यहाँ पर first compound में total number of atom attached कितने है 4, fluorine 4 attached है और यहाँ पर lone pair कितने बचे है 2 जरा check करो तो total number कितना आगया 6 अब इसके according आपको सोचना है ठीक है और actual में जो geometry होती है उसमें participate कौन करता है total number of atom attached, lone pair का उसमें कोई भागयदारी नहीं होती है तो जरा check करो 4 के हिसाब से और 2 आपको lone pair को भी जगा देनी है तो 4 के हिसाब से जरा check करो यहाँ पर 4 और 6, 4 और 2 छे number के हिसाब से octahedle structure बनता है और यहाँ पर जिनोन होगा इस center पर यह होगा इसका octahedle का structure तो finally जरा check करो 2 lone pair आपके पास और हमारे पास 4 fluorine है तो 4 fluorine को मैं यहाँ पर लगा देता हूँ इस तरह से लगा दिया मैंने और यहाँ पर lone pair जो होंगे वो कौन सी position पर लगेंगे एक्सिल position पर और actual में जो lone pair होते हैं वो structure नम participate नहीं करते हैं तो यह structure actually क्या कहलेगा square planar तो actual में A का third बनेगा तो जरा check करो A का third सिर्फ A की option में वो है A तो यहाँ पर answer आपको सीधे मिल गया तो finally इसका answer बनेगा A तो अगर A के साथ 3 है तो B के साथ एक दिया हुआ है C के साथ 4 दिया हुआ D के साथ 2 दिया हुआ है अब आप खुद से check करो चलो मैं इन दोनों के answers आप लोगों को दिखा देता हूँ by the way मैंने यहाँ पर किस तरह से निकाला वो मैंने आपको बता दिया तो आपका straight forward answer निकल गया आपका A answer आएगा तो चलो दोनों questions के answer check कर लेते हैं जैसे कि first question में मैंने आपको बताया कि B mixture used होगा helium is used as a diluent for oxygen the mixture is used by sea divers as its solubility is very less in blood देखिए उसका reason भी बताया है और यहाँ पर second question का answer A होगा उसका मैंने यहाँ पर explanation पूरा दे दिया hybridization के साथ तो यहाँ पर guys इस तरह से आपको calculate करना होता है तो चलिए next two questions की तरह move करते है question number 3 देखिए question number 3 क्या है which of the two have same hybridization of the central atom देखिए ऐसे सवाल बहुत पूछे जाएंगे आपसे तो आपको hybridization बताना है जहाँ पर same हो तो देखिए बहुत simple है आपको hybridization के लिए दो चीज़े calculate करनी होती है total number of atom attached to the central atom plus साथ में आपको loan पर चेक करना होता है अगर यह दोनों number किसी भी दो compound के लिए similar है तो वहाँ पर hybridization similar होगी तो ज़रा चेक करो first question को चेक करते हैं यहाँ पर first जो option आपके पास है उसके अंदर ज़रा चेक करो पहले compound में total number of atom attached 2 loan पर कितने बचे होंगे यहाँ पर 2 electron तो जिनों ने use कर लिए 8 होते हैं 6 तो 3 तो 3 और 2 कितने होते हैं 5 तो first में आ रहा है इसका total 5 second वाले में चेक करो second वाले में total कितना आएगा second वाले में देखिए 4 item attach करके रखे हैं plus यहाँ पर loan पर कितने होंगे 4 electron यूज कर लिए 4 बचे तो 2 तो 4 और 2 कितने होते हैं 6 तो यह number match नहीं कर रहा है इसका मतलब यह answer नहीं हो सकता चलिए C option B option के दरफ चलते हैं यहाँ पर XEF4 का थो हम पहली निकाल चुके हैं जरा चेक करो XEF4 का number आएगा total 6 अब यहाँ पर XEOF6 का number निकालता है जरा चेक करो XEOF6 में total number of atom attach कितने हैं 5 जरा चेक करो 4 और यह रहा 1 5 loan पर कितने बचेंगे तो देखो fluorine के साथ 4 electron यूज कर लिए और oxygen के साथ 2 electron यूज कर लिए ठीक है 4 और 2 6 हो गए 8 होते हैं तो एक loan पर बचा तो 6 और 6 देखें यहाँ पर XEF4 के साथ 6 आ रहा है XEOF4 के साथ भी 6 आ रहा है तो यहाँ पर answer आपको सीधे straight forward मिल गया इसका answer क्या बनेगा B मैंने आप से खाहा था कि हैवरदेशन उसकी similar होगी जहाँ पर number of item attached तो प्लस loan पर similar होगे यह छोटी छोटी चीज़ा आपको आनी चीज़ा है chemical bonding में पढ़ाय जाती है guys बाकी कहीं भी आपको similar नहीं मिलेंगे क्योंकि यहाँ पर आप निकाल के देख लो यहाँ पर total number of item attached 4 है वैसे हम पहले निकाल चुके है loan पर 2 है तो यहाँ पर 6 हुआ लेकिन यहाँ पर देखो total number of item attached 3 है और यहाँ पर loan पर एक ही है तो 4 हुआ तो यह नहीं हो सकता क्योंकि यह number similar नहीं है 6 और 4 ऐसा है total number of item attached देखिए यहाँ पर तो 4 हम पहले पहले निकाल चुए एक्जी ओफ 3 के लिए एक्जी ओफ 4 के लिए आपर 6 है तो यह number similar नहीं है तो इसका मतलब hybridization सेम नहीं होगा सरफ बी ही answer ऐसा है जहां पर hybridization आपकी सेम है चलिए fourth question की तरह move करते है और देखिए आपको hybridization निकालनी आनी चाहिए total number of item है जिसके आप hybridization निकालना चाहते है प्लस उपके बार loan पर कितने बचे bond बनाने के बाद finally उसको calculate करना है और यह सारे मैंने calculate करके दिखा दिए fourth question की तरह move करते है fourth question एक factual thing है जो आपको ध्यान निकनी है यहाँ पर फिर से match करना है यह list one और यह list two दे रखा है आपको देखे list one में gases दे रखिए noble gases और list two में आपको उनके क्या दे रखे है uses दे रखे है तो आपको बताना है यहाँ पर कौन सा किसमे use होती है कौन सी gas किसमे use होती है तो देखिए यहाँ पर सबको पता है कि helium gas हम balloons में भरते हैं तो a का answer तो four जाएगा तो इसका मतलब a answer नहीं हो सकता और d answer नहीं हो सकता या तो b होगा या या फिर आपका c answer होगा एक चीज और है देखिए ज़रा ध्यान से आपकी जो neon gas basically वो neon gas आप कहां tubes में इस्तमाल करते हो देखिए यहाँ पर glow नेस के लिए इस्तमाल करते है नियोन gas को वियोल नो तो c का answer third होगा तेक्शल में c का answer देखिए third का है b और c में c का answer third सिर्फ यहाँ दे रखा है तो इसका मतलब answer यहाँ पर c बनेगा यहाँ पर straightforward c answer होगा fourth question का चलिए next question की तरह move करिए be smart बहुत असानी सवाल के जवाब निकल जाते हैं कर आप थोड़ा सा दिमाग लगाए तो पांचमें सवाल की तरफ चलते हैं which of the following species is is iso structural आपको बता नहीं यहाँ पर कौन सी species ऐसी है जो icl4- के साथ iso structural है बहुत simple question है देखिए यहाँ पर फिर से आप hybridization की मदद ले सकते हो जहाँ पर number of atom attach plus number of loan pair का total कितना आ जाए यहाँ पर जितना है तो देखो यहाँ पर total number of atom attach कितने है चार iodine के साथ 4 chlorine attach की है total number of loan pair चेक करो देखो iodine के पास 7 electron होते है एक extra हो गया आठ में से 4 यूज कर लिए 4 बचे तो 2 मानो loan pair तो यहाँ पर 6 हो गया तो यहाँ पर अगर किसी भी compound का total यह atom attach plus loan pair 6 आ रहा है तो उसका answer होगा तो ज़रा चेक करो यहाँ पर total number of atom attach 2 ठीक है यहाँ पर loan pair कितने ज़रा चेक करो तो यहाँ पर loan pair actual में ज़रा चेक करो देखिए जिनोन के पास 8 electron होते है दो यूज कर लिए 6 बचे तो 3 तो यहाँ पर 3 और 2 कितना होता है 5 तो यह answer नहीं हो सकता यहाँ पर ज़रा चेक करो यहाँ पर total number of atom attach 4 loan pair बचे 2 तो 6 सीधे answer आ गया वैसे answer इसका B ही बनना था F4 से भी चेक कर सकते थे आप तो फाइनली फिफ्ट को शिल का answer बनेगा B तो फाइनली यह answer है लेकिन मैं क्यों निकाल निकाल के दिखा रहा हूं आपको क्योंकि आपको आदत बन जा है कि हम लोग यहां पर hybridation कैसे निकालता है क्योंकि question बहुत आते हैं total number of atom attach 7 ठीक है वैसे यह exist करेगा नहीं specie ठीक है तो यह non existing specie है इसको छोड़ दो तो यहां पर total number of atom attach 7 है क्योंकि 7 यहां पर XZ F7 minus होता तब कुछ जाके बाद बनती क्योंकि loan pair यहां पर इन क्या है आठ यह पर होता है साथ यूज कर लिए तो यह पर minus होता तो एक loan पर बज़ता तो आठ हाता लेकिन यह specie जो है वह गलत लिखी हुई है खेर वह आपको क्या करने के लिए confused करने के लिए दिया हुआ है तो B answer है इसका six question की तरफ move करते है जो की बहुत ही अच्छा सवाल है कहता है xenone hexafluoride reacts with silica आपको बताना है xenone hexafluoride जब silica से react करेगा to form A and xenone compound X ठीक है to form a xenone compound X the oxidation state of xenone in X compound is बहुत अच्छा सवाल है आपको बताना है XZF6 जब यहाँ पर SiO2 से react करेगा तो यहाँ पर एक compound बनेगा जिसको उन्हें नाम दिया X और आपको यह बताना है कि जो compound बनेगा उसमें उसकी oxidation state क्या होगी state forward question यह है तो चलिए मैं इसका answer बताता हूँ finally इसका answer बनेगा plus 6 तो आपको मैं इसका answer explain कर देता हूँ ज़रा धान से यहाँ पर आपको बताना है और गन को कहा इस्तमाल किया जाता है तो फाइनली इसका answer बनेगा in high temperature welding देखिए factual question है आपको याद होने चाहिए 8th question की तरह move करता है जो की interesting question है थोड़ा hard question भी है आपसे यहाँ पर एक process दिया हुआ है Ramsey and Rayleigh तो यहाँ पर Ramsey and Rayleigh जो process है isolation of noble gases noble gases के isolation में Ramsey और Rayleigh process इस्तमाल किया जाता है आपको यह बताना है यहाँ पर the nitrogen कर दिया जाता है तो finally 8th question का answer बनेगा D that is sodium nitrate and sodium nitrite इन में convert कर दिया जाता है guys चलिए मैं इसको explain कर देता हूँ कैसे होता है उपर वाले को तो मैं explain कर चगा हूँ factual question है यहाँ पर जो nitrogen है उसको oxygen के साथ react करा के NO बनाया जाता है फिर से ही NO2 में convert होता है finally NO2 को NaOH से reaction करा जाता है उस process के अंदर और वहाँ पर इसको NaNO3 and NaNO2 में convert कर दिया जाता है तो यहाँ पर 8th question का answer आपको मालूम पड़ेगा कि D होगा चलिए last two question ले लेते हैं इस वीडियो के बहुत अच्छे question है नाइन्थ question को देखें the shape of XeO2F2 यह मेरा favorite question रहेगा और इसके आने के chances हैं आपको पूछा है कि XeO2F2 molecule का shape क्या होगा बताइए कि आपको आता है और comment section में लिखना मत भूलेगा कि आपको 9th question का answer आता था इमानदारी से लिखेगा यह मैं यह शर्त लगाता हूँ कि बहुत सारे बच्चों को इसका answer नहीं आएगा so finally XeO2F2 again यहाँ पर hybridization का concept आपको काम देगा structure के लिए जरा check करो यहाँ पर total number of atom attached कितने है चार देखे दो oxygen और दो fluorine है loan pair कितने बचे होंगे देखिए oxygen के साथ उसने 4 electron use कर ली क्योंकि 2 oxygen है तो 4 electron use हो गए 2 यहाँ use हो गए 6 तो यहाँ पर एक loan pair बचेगा इसके बास तो 5 के हिसाब से आपको structure को सोचना है 5 के हिसाब से आपको पता है कि trigonal by pyramidal structure होती है लेकिन यहाँ पर तो total number of atom ही कितने है चार तो उसके according आपको answer देना है तो यहाँ पर बहुत ही interesting question है तो बताइए इसका answer क्या बनेगा actually trigonal by pyramidal को बनाएंगे तो कुछ ऐसा बनेगा और यहाँ पर fluorine आपको यहाँ लगाना है A fluorine आपको यहाँ लगाना है एक oxygen आपको यहाँ लगाना है एक oxygen आपको यहाँ लगाना है XE यहाँ लगेगा और loan पर आएगा पीछे की तरफ तो यह इसकी structure है और actually इस structure कुछ बनी ऐसे तो ज़रा ध्यान से इसको देखो यहाँ पर यह structure बना और इसको हम लोग C so कहते है D answer होगा अगर आप D सोच पा रहे है तो आप बिल्कुल सही है guys C so कहते हैं इसको now look at it 10th question की तरफ move करते हैं जो कि again interesting question है ऐसा ही एक question थोड़े देर पहले हमने किया है बट फिर भी देखिए The reason for not storing XE F6 in glass or quads आपको यह बताना है कि XE F6 को हम लोग glass में या फिर quads में क्यूं store नहीं करते हैं तो बहुत interesting question है तो finally इसका answer बनेगा देखिए आप थोड़ी देर पहले XE F6 का reaction करवा के आये थे SiO2 से और आपने महा जाना थे कि यहां क्या बनेगा XE OF4 अभी आप जानके आये थे यह चीज आपको बता देता हूँ XE OF4 जो होता है basically वो क्या होता है explosive nature का होता है इसलिए हम इसको glass में store नहीं करते तो इसका answer भी बनेगा So guys यह मेरी तरफ से 10 ultimate questions हो गए I hope आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे एक question क्योंकि यह मेरे favorite questions में से एक है So finally यह इनके explanation हो गए 9th question का यह 10th question का यह आप ज़रा screenshot लेके इनको check भी कर सकते है So guys अगर आपको अच्छे लगे होंगे एक question तो आपको 4 छोटे-छोटे से काम करने है First or full channel को subscribe कर लेना Bell icon के बटन को जरूर दबाईए So guys अगली video मिलते हैं Thank you so much Thanks a lot Subscribe करना मत भूलिएगा Thank you